दोस्तों 24 सितंबर को ख़त्म हुआ था दुबई प्रो शो, जिसके अंदर मल्टीपल डिवीजन्स हमने देखी। इसके अंदर एक डिवीजन थी क्लासिक फिजिक, दूसरी थी 212, तीसरी थी मेंस फिजिक डिवीजन और मेनली इन्हीं डिवीजन्स के अंदर हमने देखा कंपटीशन होते हुए कई सारे इंडियन एथलीट्स को कम्पीट करते हुए। तो थोड़ी बहुत आज हम इस चीज़ की बात करेंगे इस कंपटीशन की, और उसके बाद मैं अपडेट्स कवर करूँगा। यहाँ पर स्टार्टिंग हम लोग करेंगे इसमें क्लासिक फिजिक डिवीजन के साथ में, जिसमें हमने विनर बनते हुए देखा टेरेंस रफिन को, जो काफ़ी लंबे समय बाद एक शो जीते और ओलंपिया के लिए फाइनली क्वालिफाई कर गए। इसमें सेकंड प्लेस पर आते हैं फैबियो जूनियो, जो एक काफ़ी ज़्यादा मास मॉन्स्टर टाइप एथलीट दिखे, ज़्यादा करके क्लासिक फिजिक से ये एक बॉडी बिल्डर दिखे। वहीं अगर थर्ड प्लेस की बात करूँ तो इसमें वेजले विजर्स आते हैं, जो अपनी लाइफ की बेस्ट फिजिक लेकर के आए थे उनके हिसाब से, और यहाँ पर तब भी तीसरे प्लेसिंग पर आए। हालांकि इससे पहले वाला एक शो इन्होंने जीत लिया है और ओलंपिया की क्वालिफिकेशन अपनी बना चुके हैं। फोर्थ प्लेसिंग पर यहाँ पर चैन कैंग आए, जो एक राउंड मसल बैलीज वाले एथलीट हैं, काफ़ी सिमेट्रिकल फिजिक उनकी है। इसके बाद इस डिवीजन में हमारे तीन इंडियन एथलीट्स थे। इसमें सबसे पहले एथलीट थे अरविंद स्पार्कटस, और कंपटीशन लिस्ट में इनका नाम अरविंद रवि कुमार के नाम से है। इनकी इसमें आती है fourteenth placing out of sixteen body builders. इसके बाद यहाँ पर पीयूष राज जो कम्पीट करने वाले थे, लेकिन वो इस शो के अंदर दिखाई ही नहीं दिए। यहाँ पर इसके बाद में एक और इंडियन एथलीट आते हैं जो है सुबील निसार, जिनको मैंने कवर करा था, और ये इनका आई थिंक दूसरा प्रो शो था जिसमें कि इनकी अगेन लास्ट प्लेसिंग आई। तो यहाँ पर ये तीन इंडियन एथलीट्स थे और सबसे अच्छी प्लेसिंग इसके अंदर में अरविंद ने ही हासिल करी। और हमने ये भी देखा कि जो कॉल आउट से पहले का एक लाइनअप होता है जिसमें कि सारे एथलीट्स को बुलाया जाता है उनकी नंबरिंग के हिसाब से, जिस ट्रंक नंबर पे एथलीट्स को रखा जाता है, तो उसके अंदर हमने खड़े हुए देखा यहाँ पर अरविंद को वेजले विजर्स के साथ में, और यहाँ पर वो कॉल आउट नहीं था, एग्जैक्टली कॉल आउट उसके बाद ही स्टार्ट हुआ। यहाँ पर साइज डिफरेंस आप देख सकते हो इन दोनों एथलीट्स के अंदर में। मेनली वेजले एक टॉप के कंटेंडर है, वहीं अरविंद का ये एक पहला प्रो शो था, उनका प्रो डेब्यू था एक तरह से, और उनके यहाँ पर फोर्टीन्थ प्लेसिंग लगी। डेफिनेटली डीप कट्स उतने ज़्यादा नहीं दिखेंगे एज़ कंपेयर टू वेजले, इसलिए कंपेयर कर रहा हूँ क्योंकि दोनों अभी साथ में खड़े हुए हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ तो वेजले ज़्यादा प्रोपोर्शनल है इनके मुकाबले। ऑब्वियसली वो एक पुराने एथलीट है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड एथलीट है, तो हर चीज़ में मसल क्वालिटी वाइज भी वो बहुत ज़्यादा रिफाइंड दिखाई दिए, तो इसलिए यहाँ पर वेजले फर्स्ट कॉल आउट में अपनी जगह बना लेते हैं। टेरेंस के साथ उसमें कम्पीट भी करते हैं और टेरेंस यहाँ पर शो जीत लेते हैं। जब हम लोग इस शो को देख रहे थे तो दोस्तों इस शो के अंदर में एच डी फुटेज तो कहीं मिली नहीं, तो इसलिए वीडियो मैंने बनाई भी नहीं, क्योंकि ऐसे में जज करना एक बहुत ही रिस्की चीज़ होती है। लेकिन जब वेजले विजर्स ने अपनी फुटेज डाली अपने चैनल पे, तब मैंने एक डिसीजन लिया कि चलो इस वाले शो को हम इसीलिए कवर करते हैं। स्पेशली यहाँ पर क्लासिक फिजिक की इसलिए मैं बात स्टार्टिंग से कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हमारे पास अच्छी क्वालिटी वीडियो है। टेरेंस रफिन इसके अंदर हमें दिखाई दिए और वेजले के आगे डेफिनेटली एक काफ़ी छोटी हाइट उनकी है, लेकिन एट द सेम टाइम वो बहुत ज़्यादा कंप्लीट थे, बहुत लगातार ही अपने पोज को होल्ड करके खड़े थे, स्टमक उनका सक्ड इन था, लेग्स के अंदर कट्स अच्छे थे। लेकिन आप स्टिल देखोगे कि इस शो की लाइटिंग इतनी पुअर थी कि यहाँ पर हर एक एथलीट ऐसा लग रहा था कि बहुत ही फ्लैट है, ज़्यादा कंडीशनड नहीं है, ग्रेनीनेस तो किसी के अंदर दिखाई ही नहीं दे रही थी और सब लोग बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट दिख रहे थे। तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि सारे एथलीट्स बहुत ही दमदार है।
डेफिनेटली यहाँ पर हर एक division men's physique classic physique two twelve में भी सब जगह ऐसी समस्या देखने को मिली कि एथलीट्स उस तरीके से मसल्स उनकी पॉप नहीं कर रही थी। तो लाइटिंग बहुत ज़्यादा पड़ रही है यहाँ पर एथलीट्स के ऊपर में और इसीलिए जो ओरिजिनल उनकी फिजिक है वो हमें नज़र आई नहीं। यहाँ पर वेजले की फिजिक पे भी देखो तो लाइट काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है। वेजले इसके अंदर में दिखाई दिए काफ़ी ज़्यादा शार्प और उनका कहना है वो अपनी लाइफ की बेस्ट फिजिक लेकर के आए, लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पर उनके ग्लूट्स हैमस्ट्रिंग्स बहुत ज़्यादा लैक कर रहे थे। वहीं पर ही टेरेंस है, वो बहुत ज़्यादा हार्ड ग्लूट्स और एकदम क्लियर हैमस्ट्रिंग्स दिखा रहे थे। इनके साथ में यही फैबियो जो है, ये भी काफ़ी अच्छे ग्लूट्स और बहुत ही डेंस बैक दिखा रहे थे। सबसे अच्छी बैक यहाँ पर फैबियो की ही थी, लेकिन इनके लेग्स बहुत ही ज़्यादा छोटे थे इनके अपर बॉडी के हिसाब से। कंप्लीटली एक बॉडी बिल्डर वाली फिजिक दिखा रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि उस तरीके से एस्थेटिक्स नहीं है जो क्लासिक फिजिक एथलीट की होनी चाहिए और लेग्स के अंदर कट्स नहीं है, लेग्स उतने बड़े नहीं है, लेकिन स्टिल यहाँ पर सेकंड प्लेसिंग उन्होंने हासिल करी और वेजले को यहाँ पर हरा दिया। चैन कैंग एक बहुत अच्छी फिजिक इसके अंदर लेकर के आए और कोई ऑफ नहीं आए थे, लेकिन वही है, कोई बहुत ज़्यादा शार्पनेस आपको किसी भी एथलीट में यहाँ पर नहीं दिखाई देगी बिकॉज लाइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन चैन कैंग एक अच्छी शार्पनेस के साथ आए हैं, मैं यहाँ पर क्लियर कर दूँ। तो सारे एथलीट्स अच्छे थे और बीच वाले एथलीट ये फैबियो बहुत ज़्यादा हार्ड थे और इसीलिए यहाँ पर सेकंड प्लेसिंग टेरेंस के बाद इन्होंने अचीव करी। टेरेंस लगातार अपनी पोजिंग के मुकाबले इस शो के अंदर हमें बने हुए नजर आए। हालांकि मैं ये क्लियर कर दूं कि टेरेंस एकदम हार्ड नहीं थे और इसीलिए क्योंकि वो फुल नहीं थे इसीलिए हार्ड नहीं दिख रहे थे। और कई सारे क्लिप्स एचडी फुटेज में ये चीज़ देखने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, टेरेंस उस लेवल की एक फुलनेस पे नहीं आए थे, लेकिन हाँ जिस तरीके से ये पोज हिट कर रहे थे, वैक्यूम पकड़ के खड़े हुए तो खड़े ही हुए हैं और इनके बॉडी में कोई एक थकान नज़र नहीं आ रही थी। सबसे बड़ी बात है, टेरेंस ना पोज मारने में हिचकिचाते नहीं है, पोज मारने के बाद खुद को एडजस्ट नहीं करते, जैसे बहुत सारे एथलीट्स खुद को एडजस्ट करते हैं, टाइट करते हैं, इधर उधर देखते हैं। टेरेंस ने एक पोज हिट किया तो किया, ये चीज़ दिखाती है कि वो कितने सॉलिड हार्ड पोजर हैं। तो ये चीज़ मेरे हिसाब से क्लासिक फिजिक में क्योंकि काउंट होती है, इस फैक्टर ने उनको ऊपर रखा। इसके अलावा फिजिक उनकी top to bottom left to right complete थी, किसी ना किसी एथलीट में कुछ ना कुछ कमियां थी ज़रूर, पर टेरेंस ओवरऑल बिल्कुल कंप्लीट थे इन सारे एथलीट्स के मुकाबले। तो यहाँ पर वही चीज़ जजेस ने देखी है, एक थिकनेस एक मास नहीं देखा, अगर वो देखते तो फैबियो को जिता देते। जजेस को यहाँ पर एक क्लासिक फिजिक ही चाहिए थी और वही उन्होंने चुन ली। इसमें फोर्टीन प्लेस पर आए अरविंद स्पार्टकस की अगर मैं बात करूँ तो अरविंद काफ़ी अच्छी फिजिक लेकर के आए, उनका फ्रेम वाइड है, वेस्ली विजर्स के मुकाबले ज़्यादा चौड़े उनके शोल्डर्स हैं और मास अच्छा है अपर बॉडी में, लेकिन वही है लोअर बॉडी काफ़ी ज़्यादा लैक कर रही है उनकी और डीप कट्स नहीं है। लेकिन अरविंद के अंदर वो पोटेंशियल है कि वो क्लासिक में ग्रो खुद को कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो मेनली वही वाली चीज़ है कि वो क्वालिटी अभी नहीं है जो फॉरेन एथलीट्स में आ रही है, लेकिन हाँ उस क्वालिटी तक पहुंचा जा सकता है, ये हमें कहना पड़ेगा। तो अरविंद इसके अंदर नज़र आए, आ, लेकिन देखते हैं इनका क्या इरादा है, टू ट्वेल्व में कम्पीट करेंगे या क्लासिक में कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि इनकी फिजिक कहीं ना कहीं बीच में रिलाई कर रही है। एग्जैक्टली ये किसी एक पॉइंट पे नहीं नज़र आ रहे, इससे पहले मेंस फिजिक में थे ये। तो मेनली अरविंद के आपको ग्लूट्स एकदम सॉफ्ट दिखेंगे, हैमस्ट्रिंग्स लेकिन फिर भी अच्छे हैं उनके, एटलीस्ट वेजले से ज़्यादा डीप सेपरेशन दिख रहा है उनके हैम्स में। यहाँ पर उनकी इसीलिए फोर्टीन प्लेसिंग आ गई। मेरे हिसाब से ये इस तरीके का एक शो गया जो काफ़ी एक ठीक ठाक शो था।
मेंस फिजिक की बात करो तो मेंस फिजिक की काफ़ी ज़्यादा हाइप थी because of Imran Khan, लेकिन इमरान की यहाँ पर आती है सेवन्थ प्लेसिंग और इस वाले शो को जीत लेते हैं एडियमी अवोयमी बहुत ही अजीब सा नाम है इनका तो प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम होगी। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम यही है कि इस डिवीज़न को मैं यहाँ पर जज नहीं करूँगा because clear photos नहीं है। लेकिन जितना जितना सामने सामने दिख रहा है उस हिसाब से मुझे इमरान खान की यहाँ पर फिजिक काफ़ी अच्छी लगी, मैं सही बताऊँ। उनकी फ़िज़िक में एक थिकनेस पहले से मुझे ज़्यादा लगी जब उन्होंने लास्ट टाइम इंडिया के अंदर कम्पीट करा था। लेकिन अब बैक के अंदर वो विड्थ नहीं है। एक्चुअली अपने लैट्स खोल ही नहीं पा रहे, ओपन अप नहीं कर पा रहे हैं इनको। तो वो चीज़ वैसे भी देखो लैट की विड्थ की प्रॉब्लम इनके साथ में वैसे भी है, पर इसके अंदर ये बहुत ही ज़्यादा नैरो लग रहे हैं। मेंस फिजिक का गेम ही स्मॉल वेस्ट और वाइड let's का होता है, वही चीज़ इनके साथ में आ नहीं पा रही है। फ्रंट से जब ये खड़े हुए हैं तो भी इतने ज़्यादा ये टिल्टेड खड़े हुए हैं एक एंगल पे कि वो शोल्डर टू वेस्ट रेशियो दिखाई ही नहीं दे रहा है, शोल्डर ही बिल्कुल टिल्टेड हो गए। तो पोजिंग में कहीं ना कहीं इशू एक दिखाई दिया और उस वजह से एक वाइडनेस विड्थ जो होनी चाहिए मेंस फिजिक एथलीट में, चौड़े शोल्डर चौड़ी बैक, वो नज़र नहीं आ पा रही। हाँ, थिकनेस बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है और कंडीशनिंग अच्छी नज़र आ रही है और ये सब मैं अभी यही वाली वीडियो देख करके आपको बता रहा हूँ। और सही बताऊँ, मुझे इमरान लग रहे थे कि काफ़ी ऊपर प्लेस होने चाहिए थे, लेकिन अगेन एक ख़राब वीडियो क्वालिटी को देख करके मैं ऐसा बोल रहा हूँ। प्रॉब्लम यह है कि रिजल्ट्स फेयर गए या फिर ख़राब, इसके ऊपर अभी भी बहुत ज़्यादा बहसबाजी चल रही है। कई लोग यहाँ पर एक बात बोल रहे हैं कि इमरान खान अब कंप्लेंट नहीं कर रहे कि उनके साथ चीटिंग हुई, जबकि यहाँ पर सेवन्थ आए। पिछले साल तो बहुत कंप्लेंट करी थी जब शेरू क्लासिक के अंदर भुवन चौहान से हार गए थे, तो तब क्यों कंप्लेंट करी और अब क्यों नहीं कर रहे हैं? तो मैं आपको बता दूं, इमरान ने कई सारी स्टोरीज रीपोस्ट करी हैं जिसमें कि उनको कंपेयर किया जा रहा है सेकंड प्लेस कंपेटिटर से और दिखाया जा रहा है कि उनके एब्स कैसे हैं, उनकी चेस्ट कैसी है, उनके आर्म्स कैसे हैं। वहीं इमरान सेवन्थ प्लेस पे होते हुए भी कितने उनसे बेहतर दिख रहे हैं। एक स्टोरी ये भी पोस्ट की गई है जिसमें कि मोटा मोटा मैं आपको बताऊँ तो उसमें लिखा है कि we athletes get demotivated when judgement goes wrong, as you know we do a lot of insane preparation for months and months to just showcase for ten to fifteen minutes on stage. और बाकी यहाँ पे ये भी लिखा गया कि जब इमरान को बुलाया गया तो बिल्कुल उनको सेंटर में रखा गया था और बहुत सारे लोग मानते हैं कि उनको टॉप थ्री में प्लेस होना चाहिए था, पर जजिंग यहाँ पर पैथेटिक थी और काफ़ी डिफरेंट थी। तो ये स्टोरी भी इमरान खान ने ही पोस्ट की है। इसके बाद एक और स्टोरी ये भी पोस्ट करी है जिसमें कि उनको नंबर वन बोला जा रहा है। तो वो मानते हैं कि लोग जो चीज़ें कह रहे हैं वो सही है, इसीलिए उन चीज़ों को पोस्ट कर रहे हैं अपनी स्टोरी पे। तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि उन्होंने आवाज़ नहीं उठाई इस बार, पर जिन लोगों को इस चीज़ का दुख हो रहा है कि इमरान ने आवाज़ क्यों नहीं उठाई, तो मुझे लग रहा है कि उनको इस चीज़ का ज़्यादा दुख है कि जब इंडिया में शोज़ होते हैं तो क्यों आवाज़ उठाई जाती है। पॉइंट आउट किया गया, ये बोला गया कि कंट्रोवर्सी होती है। उन लोगों के हिसाब से इंडिया में किसी भी शो में कोई कंट्रोवर्सी नहीं होती। I think मुझे लगता है ये लोग एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जो बिल्कुल परफेक्ट है। हैरानी की बात है, मिस्टर ओलंपिया तक में कॉन्ट्रोवर्शियल डिसीजंस दिए जा चुके हैं कई बार, पर ये लोग मान के बैठे हैं कि इंडियन शोज़, शेरू क्लासिक या कोई भी और दूसरा आईबीबीएफ का इवन शो, इन सब में बिल्कुल फेयर डिसीजन जाते हैं। तो पता नहीं क्यों एथलीट्स बाहर से आकर के इंडिया के कॉम्पिटिशन्स खेलते हैं और बोलते हैं हमारे साथ चीटिंग हो गई। इतने ही बोलने वाले हो तो बाहर भी जा कर के बोल दो। तो इन लोगों को इस चीज़ का बुरा लग रहा है कि यहाँ पर आकर के चीटिंग क्यों बोलते हो। अब प्रैक्टिकल अगर बात करूँ तो इमरान ने यहाँ पर एक्चुअली में आवाज़ उठाई है, ये सारी स्टोरीज रिपोस्ट करी है और ये इस चीज़ को दर्शाता है कि वो खुश नहीं है अपने सातवीं प्लेसिंग के दिए गए डिसीजन से। तो आवाज़ तो यहाँ पर भी उठाई गई है, हाँ उस तरीके से उस एक शोर के साथ में यहाँ पर आवाज़ नहीं उठाई गई जिस तरीके से शेरू क्लासिक में उठाई जाती है, because Sheru classic एक बहुत ही बड़ा शो है, उसके ऊपर हर कोई वीडियो बनाता है, सारे एथलीट्स बहुत ज़्यादा उस टाइम पे एक्टिव होते हैं, सारी बॉडी बिल्डिंग फ़ैन फॉलोइंग होती है वहाँ पर। तो शेरू क्लासिक एक बहुत बड़ा शो है, दुबई प्रो शो उसके आगे कुछ नहीं है, तो इसीलिए वो एक आपको इंटेंसिटी नहीं दिखेगी कंट्रोवर्सी की। मेरे हिसाब से ये रिजल्ट्स यहाँ पर इतने ठीक नहीं थे और दूसरे एथलीट्स से बेहतर लग रहे थे इमरान कई सारी जगह पर। हाँ, एक विड्थ नहीं थी तो पॉसिबली यहाँ पर भी चीटिंग हुई और अपने एथलीट्स को यहाँ पर फेवर किया गया। मैं भी ये मानता हूँ कि डिसीजन सही नहीं था, इनको और ऊपर प्लेस होना चाहिए था, एटलीस्ट टॉप थ्री में तो उनको आना चाहिए था। फिलहाल इमरान ने अनाउंसमेंट कर दी है कि ये मुंबई प्रो शो में दोबारा खेलने आने वाले हैं, जो यही 19 तारीख के आसपास होगा नवंबर में, ओलंपिया के बाद। तो ये थोड़ा सा अब अलग तरीके का मामला आ गया, क्योंकि इसका मतलब ये भी हो सकता है कि अब ये कोई और प्रो शो ना खेले, डायरेक्ट मुंबई वाले खेले, और अगर बीच में कोई शो नहीं खेलेंगे तो इस साल ओलंपिया कैसे क्वालिफाई करेंगे। और दूसरी चीज़ ये कि अब मुंबई वाले शो में वापस से ये क्यों आ रहे हैं, ये भी थोड़ा सा सोचने वाली बात है, क्योंकि वो एकदम उतने फेयर रिजल्ट्स वहाँ पर नहीं जाते हैं, हमें भी पता है। मे बी प्रमोटर्स इनको कॉल कर रहे हो, पता नहीं, वो हम आगे जा कर के देख पाएंगे। लेकिन अभी इन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है कि ये आने वाले हैं शेरू क्लासिक या मुंबई प्रो शो या फिर भारत प्रो शो, जो इस बार इस नाम से ये होने जा रहा है। तो अभी का तो यही अपडेट था, देखते हैं किस तरीके से आगे बातें जाती हैं, क्या होता है। अब दोस्तों अगर हम लोग आए अगले अपडेट पे, तो ये अपडेट आ जाता है बिग रैमी के ऊपर। अब रैमी ने आज से चार दिन पहले ही हमें क्लियर कर दिया था कि वो इस साल के ओलंपिया में नहीं आने वाले हैं। हमें मालूम है रैमी की स्टेम सेल थेरेपी चल रही है और उसको सही होने में, स्टेम सेल्स को पूरी तरह काम करने में एक से दो साल लगते हैं, जो खुद उनके डॉक्टर ने बोला है। ये बोला गया है कि नर्व्स जो उनकी इन्फ्लेम्ड हैं उनको ठीक होने में दो साल के आसपास का वक्त लगता है। तो ये बहुत सही डिसीजन लिया रैमी ने इस साल ओलंपिया स्किप करके अगले साल आने का। इससे उनको एक अच्छा खासा फेज मिल जाएगा रेस्ट करने का, दो साल के आसपास नहीं तो पौने दो साल के आसपास का ज़रूर। और अभी रैमी ने ये भी एक्सेप्ट करा बॉब चिकरेलो के साथ एक इंटरव्यू में कि उनके एल्बोस के अंदर भी इन्फ्लामेशन है और उनकी होल बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन है, जिस वजह से उनकी मसल्स वीक होती जा रही है। अब उनके डॉक्टर ने ये बताया था कि उनकी नर्व्स इन्फ्लेम्ड है, जिसकी वजह से उनकी मसल्स वीक पड़ रही है। फिलहाल इनकी पूरी बॉडी में ही इन्फ्लामेशन है, रेस्ट इनकी बॉडी मांग रही है। ऐसा लग रहा है कि रैमी मेंटल तौर पर, ऐसा लग रहा है कि रैमी मेंटली अपने आप को इतना वीक फील नहीं करे जितनी उनकी बॉडी ब्रेक हो रही है। एक होता है मेंटल रेस्ट चाहिए होता है, मेरे हिसाब से उस चीज़ की इनको ज़रूरत नहीं है, ये तो आ ही जाते हैं इस साल भी। और उनका ये प्रोग्राम है कि इस बार ओलंपिया में नहीं आ रहे, पॉसिबली अगले साल आर्नोल्ड में आ जाएँ, और अगर तब तक भी उनकी बॉडी पूरी तरीके से हील नहीं होती तो फिर वो सीधा ओलंपिया में ही दिखाई देंगे, because वो मिस्टर ओलंपिया है टू टाइम, तो वो पूरी लाइफ के लिए क्वालिफाइड हैं, वो कभी भी किसी भी ओलंपिया में जा सकते हैं या किसी भी आर्नोल्ड में।
तो यहाँ पर रैमी को चाहिए रेस्ट, बहुत सही उन्होंने डिसीजन लिया, ये मेरा मानना है, क्योंकि बॉडी हील होनी ज़रूरी है, कम्पीट तो इंसान करता ही रहेगा, लेकिन बॉडी अगर ख़राब होगी तो उसके बाद वो और ज़्यादा डिटोरिएट होती जाएगी और एट the end suffering उस एथलीट को ही है। फैंस को क्या है, फैंस तो थोड़ी सी बातें करेंगे और उसके बाद में भूल जाएंगे उस चीज़ को, लेकिन झेलना तो उस इंसान को है ना जिसने अपने ऊपर इतना लोड ले रखा है। तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा डिसीजन है रैमी का ये। फ़िलहाल उनका ये भी कहना है कि उनका कोई जज्बा टूटा नहीं है, वो ये बिलीव करते हैं कि वो फिर से मिस्टर ओलंपिया बन सकते हैं। उनके अंदर एक्चुअली में ये पॉजिटिविटी अभी भी है। इस इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बोला कि वो अभी भी इस कॉम्पिटिशन को जीत सकते हैं थर्ड टाइम। तो कम्पीट करने के लिए अगले साल कम्पीट नहीं करेंगे, मिस्टर ओलंपिया बनने के लिए कम्पीट करेंगे, ये उनका कहना है। हम चाहते हैं रैमी बढ़िया पहले जैसे होकर के आए, लेकिन हाँ हेल्दी हो, क्योंकि अभी थर्टी नाइन के हैं, अगले साल आएंगे तो फोर्टी के हो जाएंगे, तो एज तो इतनी अब नॉर्मल हो गई है, लेकिन फिर भी हेल्थ एथलीट्स की काफ़ी डिटोरिएट हो रही है आज के समय में। तो रैमी अपनी पहले हेल्थ पे ध्यान दे और बिल्कुल एक साल का गैप लेकर के आए तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। बाकी आप लोग बताओ, आप लोग चाहते थे उनको इस साल देखना, क्या आपको लगता है कि यार नहीं डिसीजन गलत है, बल्कि इस साल भी उनको कम्पीट करना चाहिए था, या फिर आप मानते हो नहीं रेस्ट लेकर के ज़्यादा बेहतर तरीके से कम्पीट करना एक बढ़िया चीज़ है? लिखना ज़रूर दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अगला अपडेट शेरू क्लासिक फ्रांस के ऊपर आ जाता है। तो शेरू क्लासिक फ्रांस होने वाला है तीस तारीख को, जिसके अंदर कम्पीट करेंगे नाथन डे आशा। तो ये फिर से आ गए हैं तीसरे शो को खेलने के लिए। इससे पहले वाले शो में हमें मालूम है नाथन वर्सेस रीगन का जो हुआ था वो कितना ज़्यादा अपसेट कर गया था सभी लोगों को, और नाथन काफ़ी ज़्यादा उस चीज़ से डिससेटिस्फाइड थे, सभी लोग हुए बल्कि। तो इस बार ये फिर से आ रहे हैं। मेरे हिसाब से इस शो के अंदर कोई बहुत बड़ा चैलेंजर इनके सामने नहीं होगा और यहाँ पर इनको फिर से विक्ट्री मिल जाएगी। पहले एक क्वालिफिकेशन ही अचीव करके बैठे हैं ओलंपिया की फ्लेक्स वीकेंड को जीत करके, लेकिन अब ये दोबारा ऐसा शो बन सकता है जिसमें नाथन कम्पीट करेंगे और जीत जाएंगे। तो नाथन हमें लगातार इंप्रूव्ड दिखे हैं, पिछले वाले शो में काफ़ी अच्छी अपनी फिजिक दिखा के गए, बहुत ही शार्प थे, लेकिन इस बार देखते हैं क्या इससे भी और इंप्रूव पैकेज लाएंगे। मुझे लगता है समहाउ ये उसी पैकेज के आसपास आएंगे जिन्होंने यूरोपा प्रो में दिखाया था। बाकी इनके खिलाफ यहाँ पर एक अगर मैं नाम गिनवाना चाहूँ तो आंड्रिया म्यूजी है, जो बहुत ज़्यादा बड़े एथलीट नहीं है, एक नए एथलीट है, लेकिन हाँ अच्छे दिख सकते हैं, इनके साथ में आकर के बिल्कुल बिल्कुल खड़े हो सकते हैं वो। और थियो लीग्यूरियर हैं इसके अंदर में जो फ्रांस को रिप्रेजेंट करते हैं, तो थियो भी काफ़ी एक अच्छे एथलीट है। मैंने देखा थियो और आंड्रिया म्यूजी एक साथ ही कम्पीट करते हैं ज़्यादा करके, तो ये इस वाले लाइनअप में आ सकते हैं। मेरे हिसाब से वो ये टॉप पे नाथन, फिर थियो, फिर आंड्रिया म्यूजी, इस तरीके से ये एक लाइनअप जा सकता है, ये इस तरीके से रिजल्ट्स रह सकते हैं। बाकी तो दोस्तों यही थे सारे के सारे आज की न्यूज़। बस मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।